तो चलिए आज हम बताते हैं कि गमले में कड़ी पत्ता हम जल्दी सा जंगल की तरह कैसे बढ़ाएं। इस जादुई चीज को डालें, कड़ी पत्ता हो जाएगा हरा भरा बिल्कुल घना। तो कड़ी पत्ता यानी मीठा नीम, ये हर्बल प्लांट है, बहुत सारा ऐसे व्यंजन में यूज किया जाता है। आपको कॉस्मेटिक से लेकर आपका खाना से लेकर सौंदर्य के लिए सब चीज़ में इस्तेमाल होने वाला पौधा है। तो अगर इसे गमला में लगाए हैं तो अगर हम गमला में हमें कैसे बढ़ाना है, क्योंकि इसे हमें लीव्स चाहिए, ज़्यादा इसे ग्रोथ बढ़ेगी तो लीव्स ज़्यादा आएगा। तो आज हम इस बात को बताएंगे आपको कि बिल्कुल आप जंगल की तरह कैसे बढ़ाएं इसे और कैसे घना करेंगे। तो अगर आप वीडियो पूरा देखते हैं तो आपको समझ आएगा, बिल्कुल आप स्किप नहीं करें, पूरा वीडियो देखें। करी पत्ता भारतीय किचन में इस्तेमाल होने होने वाला अहम मसाला है। जैसे अहम मसाला के जैसे मतलब हुआ कि अहम क्या होता है, हम किसी चीज़ का छौंका लगाते हैं तो उसका पूरा मसाला में पूरा व्यंजन जैसे बन भी जाता है तो उसका टेस्ट आता है। तो अहम भूमिका निभाता है, वही होता है अहम अहम निभाने वाला ये हो गया कड़ी पत्ता। आपको कुकिंग में, सौंदर्य में आपको भी ये बहुत अच्छा काम करता है। और इसे अगर घर में आप लगाना चाहते हैं, गमला में लगाना चाहते हैं, बड़ा करना चाहते हैं, तो इसे बिल्कुल आसान तरीका है, आप इसे आसानी से ग्रो कर सकते हैं और आसानी से इसे बड़ा कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड, अगर कड़ी पत्ता गमला में लगाना चाहते हैं तो इसे नर्सरी से लाने के बाद ये बिल्कुल आपको किस तरह से लगाना है, बिल्कुल आपको पचास परसेंट आप गार्डन सॉइल ले लीजिए और आपको तीस परसेंट कोई कंपोस्ट लीजिए, दस परसेंट रेत लीजिए। और इसको आपको फिर क्या करना है कि उसको आपको एक मुट्ठी नीम खली डाल दें, थोड़ा सा आप दो चार दाना डी ए पी का डाल दें और इस तरह से करने के बाद आपको इसे लगा देनी है। और लगाने के बाद आप गमला को साइज आप पहले तो साइज आप दस इंच रखें, दस इंच से ज़्यादा में भी लगा सकते हैं, लेकिन कम में मत लगाएं क्योंकि फिर तुरंत ही इसको रिपोर्टिंग करना पड़ता है। तो ये तो लगाने की विधि हो गई। और इसे बिल्कुल आप आसानी से लगाकर आप छोड़ दें एक माह तक। एक माह के बाद आप इसे फिर देखिए कि इसका ग्रोथ कैसा है। ग्रोथ इसका जब आपको देखिए कि ग्रोथ इसमें नहीं हो रहा है तो आप बिल्कुल इसे पिंच कीजिए। पिंच करने से आपको ये बहुत ज़्यादा घना होने लगेगा। पिंचिंग इसे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए अब इसे हार्वेस्टिंग के बताते हैं कि हार्वेस्टिंग कैसे करें। तो देखिए मैं जैसे तोड़ रही हूँ इसे, तो हार्वेस्टिंग जब भी आपको लीव्स को करना होता है तो आप नीचे की ओर से करें। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ऊपर की ओर से नील सब पत्ता के सिरे को लेते हैं और ऐसे डटल छोड़ देते हैं। बिल्कुल गलत तरीका है, ऐसा कभी नहीं करें। नीचे से तोड़े, नीचे से अगर आप जितना लीव्स तोड़ेंगे उतना ही इसमें ग्रोथ आएगी। तो नीचे से तोड़े भी तो पूरा तोड़े, पूरा एकदम डाटी को जैसे ले रहे हैं वैसे डाटी को पूरा ही तोड़ दे तो आपको इससे फ़ायदा भी है, नुकसान इससे बिल्कुल नहीं है। फ़ायदा होगा कि आपको उसमें ब्रांचेस आएगी। तो हार्वेस्टिंग करने का तरीका सभी को मालूम भी नहीं रहता कि हम हार्वेस्टिंग कैसे करें। तो मैं यहाँ इतना लीव्स तोड़ी हूँ क्योंकि हार्वेस्टिंग करने से ही हमें बहुत ज़्यादा इसे ग्रोथ मिलेगी। अब मुझे व्यंजन बनाना है तो इसके लिए मैं तोड़ रही हूँ, तो ये भी अच्छा है। पोहा बनाने में आपको मदद करेगा, आपको इडली चौका लगाने में मदद करता है। तो इस तरह से हार्वेस्टिंग करने का बेस्ट तरीका है। हार्वेस्टिंग ऐसे ही करें, ऊपर से बिल्कुल कभी नहीं करें, भूल के भी नहीं करें। तो फ्रेंड ये तो हार्वेस्टिंग हो गया। अब इसे केयरिंग क्या होता है कि अगर आप गमला में लगाए, आपका एक माह हो गया, तो आप देखिए कि मेरा प्लांट कैसा ठीक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पर देखिए पुदीना भी इसमें उगाया है, पुदीना बहुत ज़्यादा इसमें हो गया है, तो साइड में पुदीना को भी रख दी हूँ मैं। और यहाँ कुछ और भी प्लांटेस है, जैसे सोवा हुआ, देखिए यहाँ सोवा भी है जो बहुत सेंटेड होता है, तो सोवा भी इसमें लगा हुआ है। तो इसको मैं अलग कर दूँगी बाद में। इसको केयरिंग है कि अगर ये आपको जितना धूप में रखिएगा उतना ही ये अच्छा प्लांट रहेगा, क्योंकि ये समर का प्लांट होता है। समर में इसे बहुत अच्छा आपको ग्रोथ बढ़ने लगती है, बीज वगैरह भी आपको निकलता है, सीड वगैरह होता है तो सीड को आप हटा दिया करें, क्योंकि सीड जहाँ आ जाता है कड़ी पत्ता में तो आपको फिर भी इसको दिक्कत होने लगता है और ग्रोथ रोकने लगती है। तो आप ऐसे करें, इसको ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं करनी है। ओवर वाटरिंग जहाँ आप किए तो आपको फिर क्या होगा कि लीव्स काला पड़ने लगेगा, एवरग्रीन नहीं रहेगा, लीव्स काला पड़ने लगेगा। तो इस सब केयरिंग कुछ करना है कड़ी पत्ता में। केयरिंग के बाद आपको बहुत अच्छा तरह से इसको ग्रोथ बढ़ेगा। अब बताती हूँ कि इसे घना हम कैसे बनाते हैं। तो फ्रेंड घना बनाने के लिए आप इसको पूरा बिल्कुल आप ऊपर से इसे पिंच करें, नीचे से नहीं। जैसे हार्वेस्टिंग में बताई कि नीचे से होता है, लेकिन आपको यहाँ ऊपर से इसे पिंच करना होता है। आप मुंह को धरकर इसे तोड़ दे तो पिंचिंग हो गया। आप एक बार इसे यहाँ तोड़ेंगे, आपको इसे ऊपर से तीन लेयर आएगा, तीन लेयर आने से तीन दना ब्रांच भागेगा। तो इसे ग्रोथ बढ़ाने के बहुत अच्छा तरीका है। अगर आपका प्लांट ठीक है, मजबूत है, बहुत मोटा है तो आप कट करें। अगर कट कर देंगे तो वहाँ से चार पाँच छः कितना आ जाएगा पता नहीं, पूरा जितना नोड एरिया उसमें होगा उतना आपको ब्रांचेस आएगी। तो ये हो गया घना बनाने का तरीका। अब इसे बढ़ाने का तरीका क्या हुआ कि गुड़ाई करें। पौधा में गुड़ाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जितना आप गुड़ाई करेंगे उतना ही इसमें आपको नीचे रूट डेवलप होगा, एक्स्ट्रा जड़ कटती है और न्यू न्यू रूट आने लगती है। तो निश्चित है कि अगर आपका नीचे की ओर जड़ भागेगा तो ऊपर की ओर इसको लीव्स भागेगी, ग्रोथ विकास होगा। तो आप नीचे एकदम मिट्टी को बिल्कुल हल्का रखें, भारी मिट्टी कभी नहीं बनाए, बिल्कुल हल्का रखें। तो अच्छी तरह से तीन चार इंच गुड़ाई करें और गुड़ाई करने के बाद आप मिट्टी को हो सके तो आप सुखा भी सकते हैं और नया ताज़ा भी रिचार्ज भी कर सकते हैं। तो अगर आप इस तरह से करते हैं, अगर न्यू मिट्टी है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो इसी मिट्टी को आप सुखा दें। और सुखाने के बाद फिर क्या करें कि आप इसे गुड़ाई करने के बाद जब मिट्टी निकालेंगे तो उसमें दो मुट्ठी आपको वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद दो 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 मुट्ठी डालकर फिर उस मिट्टी से आप ढक दें। तो आपको देखिएगा कि फिर इसमें ग्रोथ कितना आएगा, क्योंकि माइक्रोब इसमें जितना आएगा, नाइट्रोजन मिलेगा, तो नाइट्रोजन से पौधा को उगाने की क्षमता बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसलिए गोबर खाद जो होता है सब उसमें बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन होता है। आप उसके बाद एक चुटकी हल्दी डाल दें, एक चम्मच हल्दी डाल दें, तो माइक्रोब जैसे ही उत्पन्न होगा आपका पौधा में तो लगेगा कि कितना ज़्यादा ग्रोथ आ गया, बिल्कुल एकदम जल्दी सा हो जाएगा। तो इस चीज़ को करना है। अब बताते हैं कि एसिडिक हम किस चीज़ से करते हैं। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ नींबू का पानी। तो मैं नींबू की इस तरह से छिलका को रख दी थी और रखने के बाद आपको चौबीस घंटा पानी में डालकर रख दी थी और उस पानी को डाल दी हूँ, क्योंकि इसे डालने से आपको ग्रोथ विकास ज़्यादा आएगी। तो ग्रोथ विकास बढ़ाने के लिए ये हमें करना ज़रूरी है। सबसे पहले एसिडिक बनाइए, उसके बाद कोई भी न्यूट्रिशन दीजिएगा तो आपको एक्शन में आ जाएगा। तो इसे चौबीस घंटा पानी में डालने के बाद इसको जैसे इस पानी को फिर पौधा में आप डाल दें। फ्रेंड, इससे क्या होता है कि एसिडिक हो जाएगा तो आपका जैसे ही अल्कलाइन होगा या आपका पौधा का मिट्टी, वैसे ही आपको फिर पौधा में कोई भी खाद देते हैं तो आपका तुरंत ही इसे एक्शन ले लेगा और ग्रोथ विकास बढ़ाने में ये लग जाएगा। तो ये चीज़ करने से आपको क्या होगा, फायदा क्या है कि आप थोड़ा सा भी न्यूट्रिशन कुछ देंगे तो ये एब्जॉर्ब कर लेगा। अब यहाँ मैं प्याज का छिलका आप लोग को दिखा रही हूँ कि इस चीज़ को अगर आप करते हैं, अगर दो प्याज लेते हैं और पानी में रात भर छोड़ देते हैं और उस पानी को फिर क्या करते हैं कि आप इस तरह से इकट्ठा कीजिए। इकट्ठा करने के बाद चाहे तो आप कैरी बैग में डाल दें, नहीं तो आप ऐसे भी डाल सकते हैं। लेकिन कैरी बैग में डालने से क्या होता है कि पानी में न्यूट्रिशन सब कुछ मिल जाता है और कैरी बैग निकाल के आप फेंक दें। तो इस चीज़ अगर करते हैं तो आपको इसमें जानते हैं प्याज में कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, जिंक सभी कुछ, सल्फर सब कुछ मिल जाएगा।
तो जब पौधा को सब कुछ मिल जाएगा तो फिर पौधा की ग्रोथ बढ़ने में क्या रोकेगा? कोई भी नहीं रोक सकता है। तो इस चीज़ को आप पंद्रह पंद्रह दिन पर करिए ना, तो आपको देखिएगा कि कितना ज़्यादा इसमें ग्रोथ विकास आ जाएगा। अगर आप चाहें तो चावल का पानी को भी धोकर इसमें डालते रहें तो आपको बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा होगा कि आपको ग्रोथ विकास कली सब कुछ आ जाएगा इसमें। कड़ी पत्ता में नहीं है, आप किसी भी प्लांट में डालें तो ये चीज़ बहुत अच्छा तरह से ग्रोथ करेगी और विकास करेगी। तो मैं देखिए यहाँ पिंचिंग की हूँ तो कहाँ से ग्रोथ कितना भाग रहा है। ऊपर से पिंचिंग होता है, हार्वेस्टिंग नहीं होता है। तो इस तरह से करिए फ्रेंड, आपको बहुत ज़्यादा इससे लिप्स मिलेगी, ग्रोथ विकास आएगी। और एक माह पर आप न्यूट्रिशन बदल बदल के आप देते रहें। एक माह पर न्यूट्रिशन बदल के देना भी चाहिए। जैसे कभी आपको पंद्रह दिन पर हुआ तो ओनियन पील दे दिए, पंद्रह दिन पर फिर बनाना पील दे दिए, चावल के पानी डाल दिए, तो फिर गोबर की खाद डाल दिए। ऐसे करते करते आपको प्लांट बिल्कुल जंगल हो जाएगी। एक प्लांट मैं और भी दिखाई हूँ आप लोग को कि जो मेरा बहुत ज़्यादा घनत्व उसमें है, तो आप लोग उस प्लांट को देख लें कि कितना बड़ा की हूँ मैं। अब मेरा मदर प्लांट तो तीन चार हो गया है, बहुत ज़्यादा, इतना ज़्यादा है कि सभी प्लांट को मैं धीरे धीरे आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप लोग ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड, टेक केयर।